हेलो दोस्तो गुड इवनिंग नमस्ते प्रणाम आप सभीकों फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल सज्वान ब्लॉग में तो दोस्तो आज की ब्लॉग की सुरवात हो रही है साम के लगभग साड़े चार बजे से और अभी हम लोग अपने घर के हमारा यहां पर आरू का पेड़ है ममी लगी आरू निकालने पर हलो दोस्तो सभी को पड़नाम कैसे हो आप लोग सब ठीक ठाक दोस्तो तो यहां रो रख हैं बहुत जादा यह देखो जिसको चाहिए होंगे ले जाना बहुत सारे आ रखें क्या बताएं अब मीठे भी हो बहुत मीठे भी हो रहे हैं दोस्तो जो भी वीडियो देख रहे हैं जिनको आरू पसंदे जरूर आ जाओ अगर हमारे नजदी की गांसे भी है तो जरूर आ यह देखो पूरा पेड आरू से भरा हुआ है आप लोगो को धंग से दिखनी रहोगा लेगिन नीचे नीचे के देखो बड़ा लग रहे हैं जरू आप लोग पहुंच गये हैं उपर रोड पे ममी की चंगेरे भी पहुंच गी रोड में और यहां से अम लोग अपने घाओं के नजारे देख रहे हैं आप लोगों को भी दिखाते हैं यह देखो यह है हमारा सुन्दर सानारी गाओं जो आड़कन है'M 000 कर देख सकते हैं वर थीक सामने है सीली लिगाँ तमिंड गांँगई इसकी यहां से नीछ देखेगा थारह कभी से लिगाँगा कि देखाऊंगी यह हमारी दूसरी चाची भी आगी है, हेलो, चाची, जितनी बगारी देखे मैंने, हर कोई यही बोल रहा है, माई करता है, जो नहीं नहीं को हुए हूंगे, वो जाती है, माई के पुराने वाले तो यह दिन जाएंगे, रात रहेंगे, अपने गाउं आ जाते हैं, तो दोस् दोस्तो, नमस्ते, पढ़ाम, आप सभी को अच्छ होंगे, आप यह दोस्तो, बुद्धी कभी खाया है नहीं ऐसा खाते तो है, तो सलाथ में नहीं खाया है, जान नहीं रहता है, तो पिरिज मैं आशी ऐसे पीले हो गए, जाने में जान रहना चाहिए, बात के साथ सालाथ जाने में खाते है, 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 जाने में खाते काखडी खाने के नमक के साथ ही आता है वो भी सब के साथ वह दो लोग बोड़ोंगे इनकी काखडी लगने लगी लगी यह दुकान में थी बेजने के लिए हमारे घर में लगी लोग बोलेंगे हमें दो तो हमने दुकान से ला रखी है तब खा रहे हम लोगी देखो नमक के साथ मस्त करके यहां पर अभी हमारी ताई दादी पूफु लोग जा रहे हैं रोड़ पर घूमने के लिए हैलो और हमारी वीडियो देखते रहते हैं खूब अभी हम लोग पहुंच गए हैं अपनी सिम्लासु वाली साहर में और यहां पर हमारे संकरनाथ भगवान का मंदीर हैं जए हो संकरनाथ भगवान सब पर किर्पा बनी रहे और उपर से देखो कितना बड़ा चीड का पेड़ा यह देखो और यहीं पर हमारे खेत हैं यह वाला खेत भी हमारा है नीचे वाला भी हमारा है और यहां ठीक सामने ना अभी टावर का का म चल रहा है कि अभी आप टावर बन रहे हैं और एक ठीक सामने जंगल में बन रहा है यहां से देखो तार खिच रहे हैं यह देखो यह पूरी हमारी जमीन इधर साइड पूरी बरबाद होगी पहले यहां पर खेती हुआ करती थी लेकिन अब पूरा बंजर पढ़ गया है घास ही हो रखा है यहां पर पर फिसलन फिसलन भी हो रहा है ना पता है मुझे मैं लाइव गिरते वे दिखूंगी आप लोगों को थैंक गौड पहुंच गई सेफली यहां पर भरोसा तो कुछ नहीं है यहां पर पहले ना हम लोग खेती किया करते थे मतलब जैसे और खेत हमारे वैसे यहां पर खेती पर पर गास नीकाल लो तो बोल रहा है उतलद पर बोल रहां लोग तो क्या करीव है तो क्या करी कर सकते हम लोग कुंडे extrasip को खेती तो पहीं कैसे भी उत्ट फिर क्या होता सhillब वार जव कर लाकी दिए और डिच ऐंक तो अभी हम लोग खास के लिए आ रहे हैं यहां पे और हमारी चासे जा रहे हैं उपर पेड़ पे यहां देखो डॉर दिन लगनी तरी इतनी लगनी सुम्दें क्योंकि मुम्मी तो है नहीं डल खुआ तो मुम्मी कभी किसी कभी किसी को मैं थोड़ा बहुत अचली जाती हू यह यह पर उतना ने चल्वादें क्यों उनका वी होगा ना अपना काम जाता है चाली तो हम दो क्या की यह क्जों को अजाओ है यह मत दूरत तेरा काम क्या है इतना पूसाय दोस्तों एक ना तो उसको बहने के खिला थे ठंडा वोताया हो पहाड़ी लगला उसको अभी घास तो चलते हैं अभी भेंश नहीं है और अगर मैं कभी लाओंगी भेंश तो यह ताब मुझे नहीं बोलेगी मेरे साथ चल आपको भी देना पड़ेगा अठाब और कि जाइना अघं़ तो मुझे देना पड़े लिया अब आपको अबta गया साथ ही क्योंकि दोस्तों अभी घास लेकर हम लोग आ देरे बोलने वाली चाची के घर पर कियोंकि मतले हमारे घर जाने का जो रस्ता है न तो चाचे की घर से भूक जाता है तो जब हम इस वाली सर में कौन क्या कर रहा है सब पर नजर जा रही है है मृई जा पर नजर जार aí पर चार तरए रहा रही है है की देखो act쉬 बहुत है तो तो अभि यहां पर बैटेखे थोड़ देर चाय चुई पी के उसके बाद चलते हैं गर अभी यहांपे हमारे पेड ना ढर्द elders bri ड़े वह चोटे-चोटे बच्चे आरू लेने के लिए यह देखो इनके मैंने खूब सारे आरू दे दिया दिखा वा अपनी अपनी थाली यह इतना बड़ा आरू कांसे है यह पेड़ में जा रखा एक बंदर यहाँ पर हेलो सौर्या यहा देखिया यह जा रखा ऊपर-ऊपर से कितना बड़ा आरू हो रहा है यह देखो लेकिन हमारे पेड़ पेड़ चोटे-चोटे लेकिन बहुत जाबा मीठे हो रहे है सारे बच्चे आ रहें थैली लेके मैंने को फुल-फुल थैली भर के देती हूं क्यों कि पूरा पेड़ भर रखा आरू से के अते दिए न्याहगत तो छलो ठीक है bye bye thank you ध़्य कौन बोलेका विए विखा अभी साम के टाइम पर यहाँ पर काम चल रहा है रसी बनाने का और जो धेंस के गले में लगाते हैं दवा दवा पनाने का यह ज़िक है थोड़ी आई बारिस तब तक गायव हो गई मैं बोड़ी सिंगर चाची का सरील जाग पर आगया होगा जो अभी बनाया उसको दिखाओ दो परसी नामी ने या जो बनाया उसको दिखाओ वहां ऐसी कलाकारी करते हैं पुराने साडियों पर कुछ भी चीज वेश नहीं हो न आया से इसको फंस आते हैं बस अबर्स कहीं नहीं जाएंगे चाहिए आम घूम के ब्याएंगे न अब यहां पर देखो आप लोगो को एक अनोखी चीज दिखाते हैं हम लोग बता होगई इसका पहला कर वचो था जाब हमारे साड़ी लाय थे अब यह सारी के आल क्या करें हो डूबने होंष्या है दो काは अनची साल हैं débils अब दोस्तों पंपने मेरी सासो को डी साजब आ दोसके बाद मेरी साल मेरी सासो को बना रहे हैं तो मैं इस कंपी भनाता है अब वह साल QUEuring क्या है प्रें आरीया आभी यहाँ पर हमारी स्रेनगर वाली चाची भी आ गए है रोड से घूम-गाम के मुझने कर नहीं करेक जए वह दुखी बात है वहां को ढुआ इस्य दिन मान कह रहे है अगर उस दिन से खाना नहीं खा रहे हैं . भुलने की विहमत नहीं यार, हमारे ही बेटे हैं, सब अपनी भाइवेन हैं, अपनी बच्चे हैं, सब राजी खुषी रहने चाहिए, बनुदेन विवान, आरी देवी किरपा रखना, जिन जितने भी हैं, वो सब हमारे बेटे हैं, उ वी। बोडर हैं, सब जगों सलामत याँ